तो फिल्म की शुरुवाद में हमें फ्यूजर यानी आने वाला वक्त दिखाया जाता है। इंसान जैसा दिखने वाला यह बहुत ही अच्छा रूप है जिनने जेसी इनसान के नाम से जाना जाता है। इनका नाम GC एक कमपनी के नाम पर रखा गया है, क्योंकि उसी कमपनी ने इन लोगों को बनाया है। टॉप इसलिए को GC इनसानों को एक स्पेशिप के जरीए स्पेस में भी दिया जाता है। वो लोग एक प्लैनिट एक सियारे पर जाकर अपने के नेंसी जाकती हैं, जो सब एक चेवर में सो रही थी स्पेस तक आने के लिए। यहाने का उनका मिशन था कि वो लोग एक स्पेशिप जिसका नम एट्रोमिटोस है, उसे ढूंडे जो इस सियारे पर बीज़ा था। मगर अब उसका कुछ पता नहीं है कि वो कहां है, उसके अंदर कोई गरबड़ी भी हो गई थी, क्योंकि उस स्पेशिप में ही वो चीज़ है, जिसी जमीन पर लिजा कर सब कुछ चीग कर सकते हैं, और फिर बहुत जल इन्हें वो स्पेशिप इन्हें एट्रोमिटोस मिल पीजाता है, मगर वो दीखती है कि इसमें तो एक काफी बड़ा चीट बना हुआ है, उसकी हालत से लग रहा है कि वो जल्द और बेटोट जाएगा, इसलिए ये लोग एट्रोमिटोस कोपने स्पेशिप के साथ जोरने के लिए सारी एनर्जी लगा देती हैं, जिससे आख आपता करती हैं और बताती हैं कि हमें एट्रोमिटोस मिल गया है और अब हम उसका कम्पीटर पे चला पा रहे हैं, लेकिन हाँ, अब से पहले इस कम्पीटर को तेन माँ पहले चलाया गया था, जिसके बाद तो वहां से कोई खबर नहीं आई, ना ही कोई वहां से जवाब तो इस वज़े से हमारा माना है कि एट्रोमिटोस की सारे लोग मारे गए हैं, जिस पर मैनेजर कहता है कि अगर तुम एट्रोमिटोस को बचाने के लिए अगर कोई मिशन करना चाहते हो, तो अपना वक्त ही बरबाद कर रहे हो, तुम बस ऐसा करो, एट्रोमिटोस पर रख चाहिता है इनकी एक साति को जिसका नाम आरी से जो अपने कंपेटर पर एट्रो मिटोस की सारे जानकारी निकाल रही होती है एक वीडियो में एट्रो मिटोस का कैप्टन कहेता है शुकर है आखिरकार के रुकाफटों की बाद हम यहां से निकल रही है मगर फिर दूसरी को ही सब ठीक करना पड़ता है अब चाहनक से उन्हीं एट्रो मिटोस से तेज गाने की आवाज आने लगती है अभी तक उसका तरवाज़ा बन था जिससे जैसे उनकर डॉक्टर साथी कोलता है यह सब अपने उपनी गन्स लेकर एट्रो मिटोस की अंदर आ जाते हैं अंद इससे पहले वो इन्हें कोई नुकसान पहुंचाता यह उसे ही तबाह कर दीते हैं पिर इस पूरी जगा के चार्च करने के लिए वो अलग-अलग हिसों में चले जाते हैं डॉक्टर देखता है कि स्पेशिप का ब्लैक बॉक्स यहां से सबर्दस्टी निकाल दिया गया है ब्लैक बॉक्स यहनी एक ऐसा बॉक्स जिसमें किसी भी स्पेशिप और इसकी फ्लाइट के जनकाले रखी जाती हैं साथ ही शिप को कंट्रोल भी किया जा सकता हैं मगर पिर भी वो किसी तरहां वहां चल रहे गाने को बन कर दीता हैं वो लोग दीखती है कि यहां के पर जिन्दा है जिसका नाम ट्रैविस है और पर दूरने पर आईरिस को ट्रैविस मिल पी जाता है मगर उसकी हालत काफी खराब थी बड़े बड़े बाल थी और वह चुप चाप बैटा था उसी देखने से लग रहा था जैसी वह कूमा में है इसकी बाद इनका सीनियर लेकिन हमें वो कहें पर भी नहीं मिला अभी लोग अपने सिस्टम में ट्रैविस के बारे में पता लगवाने लगते हैं जिससे नहीं पता चलता है कि ट्रैविस एक इंजिनियर है अब मजीद जांच करने पर उन्हें ट्रैविस के बारे में खास पता नहीं लगता अब इ इसलिए वो ट्रेविस की जिमेंदारे आरिस को देता है क्योंकि वो दिमाग की काफी अच्छी डॉक्टर है अब सारे जनकारे हासल करने के लिए वो रोबर्ट भी इनकी कोई मदद नहीं कर सकती क्योंकि एड्रोमेटोस की तरह उसकी भी सारी यादे मिटा दिये हैं इसलिए अपने इस वक्त का अच्छी से इस्तामाल करो और केमिकल बॉक्स को ढूरने में लग जाओ अब आरिस ट्रेविस के पाल जाकर उसे दोस्ती करने की कोशिश करती है और पूछती है कि जो लोग एड्रोमेटोस पर आए थी उनकी बीच की तालुक दोस्ती कैसी थी क्योंकि स्पेस में काफी दिन तक रहना इन चीसों पर असर डाल सकता है अबारिस कमांडर और सीनिर की पाल जाकर उन्हें बताती है कि मैंने जितने भी सवाल ट्रैवी से किये उसने मुझे किसी भी बात का जवाब नहीं दिया मगर जैसी मैंने इस रोबोट लड़की का नम लिया तो उसके चेरे पर अजीब से बदलाव आने लगी और इनसानों में ये बात हैरानी वाली नहीं है कि वो किसी रोबोट को पसंद करनी लगी खास करके तब जब वो रोबोट इनसान जैसे ही दिखती हो और जैसा कि हम जानते हैं कि ट्रैवीस एक इंजिनियर है तो हो सकता है कि उसने इस रोबोट लड़की में बदलाव कर दिये हूँ अपने मताबिक जिसे वो चाहता है जिस पर सीनियर कहते हैं कि मैं अब इस रोबोट की जानच करना जाता हूँ और पता लगवाना चाहता हूँ कि आखिर ट्रैवीस और इस रोबोट के बीच में क्या है और ट्रैवीस ने अगर इसके साथ किया है तो क्या किया जिस पर कमांडर फैसला करती है कि अब सी मैं थोड़ी थोड़ी दिर के लिए रोबर्ट लड़की को ट्रैविस की पास बेजूँगा क्योंकि ऐसा करके वो लोग सारी बात पता लगवा सकती है जिसमें वो इस रोबर्ट लड़की को चारी की तरह इस्तमाल करेंगी अब कुछ दिर के बाद पोरे स्पेशिप की बिजली चली जाती है और इन्हें पता चलता है कि ट्रैविस तो यहां से बाब गया है और शायद वो अपने साथ एक गन भी ली गया है क्योंकि वहां पे रखी गन गाइब थी अब गन लेकर आईरिस ट्रैविस को डूरने जाती है वो उसे मिल तो जाता है मगर वो देखती है कि ट्रैविस ने मुझपर ही गन तानी होई है इसलिए वो प्यार प्यार से ट्रैविस से बात करने के कोशिश करती है वो जैसे उसे काबू करने वाली होती है कि तब यहां कमांडर आ जाते है गर लेकर वो आखिर ट्राविस की गञ नीचे कर दीता है जिसकी बार ट्राविस को दुबारा से बंती बना लिया जाता है और इस कमांडर से कहे थी है कि जब मैं अपना काम कर रही थी तो तुम बीच में क्यों आई तो मैं मुझ पर मेरी काम पर मेरी तरीकी पर शेक है किया कमांडर बोलता है कि तुम ज्यादा अपना दिमाग मत लगाओ और सिर्फ मिशन के मताबिकी काम करो ठीक है ना उदर जब डॉक्टर और उसकी दोस साथ में थी तो डॉक्टर की दोस बड़ी अजीब चीज़ करती है वो अपनी जैकेट उतारते हुए बोलती है कि यहां एसी के बगार कितनी गर्मी है ना अब उसका ऐसा बरताओ देकर डॉक्टर को काफी जीब लगता है क्योंकि वो एक जैसी इंसान है इसलिए उसे ऐसा कुछ मैसूस नहीं होना चाहिए अब कुछ दिर की बाद इनका पूरा सिस्टम टीए को जाता है जहां तबी पर कंपनी की मैनेजर का मैसिज आता है जिसमें वो कहता है कि तुम्हारा सबसे जुरूरी मिशन उस केमिकल बोक्स को कैसे पिकर कर डून कर लाना है क्योंकि बाकी सारे चीज़ें तो बात की बात है आईरीस एक बार पर दिवार पर बनें पेंटिंग्स और तस्वीरें देखती है और दुबारा से ट्रेविस की पास जाती है वो इस बार उसे उन पेंटिंग्स और तस्वीरों की ही बात करती है जिसके बाद वो रोबोट लड़की को तुबारा सी ट्रेविस की पास पेशती है खुद वो एक दूसी जगप पर आकर एक चूटी सी कैमरा के जरीए उन दोनों को दीख रही थी वो दीखती है कि ट्रेविस रोबोट के कान में मेंडरिन जुबान में कुछ कह रहा है अब आईरिस अपने सीनियर से बात करने जाती है जहां वो कहता है मुझे याद नहीं आ रहा मैं यहां क्यों आया था और ही काफी जीव है क्योंकि मैं जिसे कभी नहीं भूलता अब सीनियर को मेंडरिन जुबान आती थी इसलिए उसके पास आई थी वो फिर सीनियर को ट्रेविस की कहीं बात सुनाती है मगर क्योंकि ट्रेविस काफी हलका बोल रहा था इसलिए फिल्हाल तो उसे कुछ भी समझ नहीं आती इसलिए वो कहता है कि अभी तो मैं इसे समझ नहीं पा रहा ट्रेविस ने तुम्हारी कान में क्या कहा था इसके जवाब में रोबोट कही थी कि उसने कहा था कि हम बेशक एक नहीं हो सकती मगर तुम मेरे दिमाग में हमेशा हो और अब जब ये बात सीनियर को पता चलती है तो वो समझ जाता है कि ये बात गल्द है क्योंकि अब तक रिकॉर्डिंग वो भी सुन चुका था और समझ किया था कि रोबोट किसी वज़े से जोट बोल रही है मगर एक रोबोट ऐसा कैसी कर सकती है क्योंकि रोबोट तो जोट बोलते ही नहीं अभी सब लोग आपस में बात कर रही होती है कि आगर कैसे हम ट्रेविस से अपने सवालों के जवाब हासिल करें सेनियर उसे मार पेट करके जवाब लेने का मश्वरा देता है मगर कमांडर और डॉक्टर ऐसा करने सी मना कर दीते हैं क्योंकि वो ऐसा कोई तरीका नहीं अपनाएंगी जिसमें वो ट्रेविस को मारे पीटी अब डॉक्टर की साथ ही बोलती है कि मेरी बातरूम में कोई खराबी हो गई है तो डॉक्टर उसे ठीक करने के लिए चिला जाता है वो जब खराबी ठीक कर दीता है तो उसकी दोस्त से गले से लगा लेती है और अपने साथ रुकने का बोलती है उदर आरेस अभी भी ट्रेविस पर नज़र रखी हुए थी और इस पर ट्रेविस बोलता भी है मगर रिशियन सुबान ने अब इससे पेले कि उसकी बोली हुई बात को कंपुर्टर समझ पाता एट्रोमेटोस हिलने लगता है जिहां तभी उन्हें पता चलता है कि एक जगा का दिर्वाजा कूला हुआ है इसलिए इनके स्पेशिप में बाहर की सारी हावा आ रही है कमांडर देखता है कि डॉक्टर अपनी दोस्त की कमरी से बाहर आ रहा है मगर फिल्थाल के लिए वो इस बात को नजर अन्दास करके आने वाली मुसिबत पर दिहान दीता है उन्हें कुछ समझ नहीं आ रही होती तिये दिर्वाजा किस निकोला और वो भी समान वाले कमरे का हुए क्योंकि वो तो हमेशे ही कफी मस्भूती से बन रहता है दिर्वाजा बन के नी डॉक्टर रसी पे इनके बाहर जाता है और रसी को कमानडर ने पकड़ा हुआ था वो दिर्वाजा तो बन कर दीता है मगर डॉक्टर की दोस रो नहीं लगती है क्योंकि उसे लग रहा था कि शायद मेरा दोस्त मुसीबत में है अब कमांडर तो सही सलामत आ जाता है मगर हवा की प्रेशर से डॉक्टर भी होश हो जाता है इसलिए सीनियर उसे चेक करने उसके जाज करने अपनी साथ ली जाता है वो फिर बताता है कि मेरे हिसाब से बिल्कुल ठीक है इससे बस थोड़े अराम की जुरूरत है फिर ये अपनी नॉर्मल हालत में आज जाएगा इसकी बात कमांडर डॉक्टर की दोस्त को डांटनी लगता है क्योंकि जब वो उसका बात्रूम ठीक करने गया था तो इसनी डॉक्टर को गले से लगा लिया था वो कहता है कि तुम्हें ये बात अच्छे से याद रखनी चाहिए कि हम आम इंसान नहीं है बलकि हम जेसी इंसान है जो उस्ती करना करीबाना ये सब हमारे लिए नहीं बना थोड़ा ख्याल रखो तुम आरीस अब सीनियर से पूछती है कि क्या कोई रोबर्ट जोट बोल सकता है जिस पर सीनियर कहती है कि हाँ रोबर्ट जोट बोल सकते है अगर उन्हें किसी बात था जोटा जवाब देने के लिए प्रोग्राम किया जाए तो वैसे अपनी मर्दी से वो कोई जोट नहीं बोल सकते और हाँ मैंने उस रोबर्ट लड़की की जांच की थी मगर मुझे तो उसमी से कोई भी ऐसी प्रोग्रामिंग नहीं मिली अब आरिस दुबारा से अपने सिस्टम पर आजाती है अब की पार इस बात का जवाब ट्रेविस फ्रेविस फ्रेंच सुबान में देता है जो आरिस समझ भी जाती है क्योंकि उसे भी थोड़ी बहुत फ्रेंच सुबान आती थी इस बार उसने दुबारा से किसी किताब का जिकरी किया था डॉक्र की दोस्तने एट्रो में टोस का वो सिस्टम ठीक कर लिया होता है जिससे वो राप्ता कर सकती थी मगर उसे दुबारा से वो ही वीडियो आ जाती है जो पहले भी आई थी असल में ये सारे पुराने रिकॉर्डिंग से जो हर दो गुंटे की बाद आ रही है कमांडर उसी कहता है कि तुम लगतार जमीन पर मेस्ज़ बेश दी रहो जब तक की कोई जवाब नहीं आ जाता ये देखकर वो रोने लगती है जिस पर कमांडर उसी तुबारा से डाणता है कि तुम क्या कर रही हो जैसे हो कर रही हो अब इसे वक्ट डॉक्टर भी यहां आ जाता है जिसी देख उसकी दोस्त गले से लग जाती है अब उनको ऐसी देखर कमांडर दुबारा से उन्हें डाणता है कहता है कि यह सब तुम दोनों की वज़े से हुआ है अगर उस दिन तुम दोनों साथ में ना होती तो तुम ही पता चल जाता कि समान वाले कमरी कर दर्वाजा खूला हुआ है और हमें यह सब ना देखना पड़ता तो इसलिए चिपकना बंद करो और दूर रहो एक दूसरे से क्योंकि तुम दोनों की गलती की वज़े से हम सब मरने वाले थे वो पर डॉक्टर की दोस्त को कहता है कि तुम तो सबसे पहले काम करो तुम जाओ सीनियर के पास अपने जाच करवाने कि आखर तुम इतने जस्पाते क्यों हो रही हो वो डॉक्टर को फिर बताता है कि लाग कोशिश के बाद भी जानकारी नहीं मिल रही पता नहीं जानकारी यां कहां चली गई है सिनियर डॉक्टर की दोस्की जाज कर रहा होता है मगर उसे कोई भी गड़बड़ी नहीं मिलती वो पिर सिनियर से पूछती है कि आजगल आपको कुछ अजीब मैसुस हो रहा है अब भाला की सिनियर को अजीब मैसुस हो तो रहा है मगर इसकी बवाजूद भी वो ना में जवाब देता है इधर आइरिस ट्रेविस की फ्रेंच में बोली गई बात की जाज कर रही है जिसकी बाद वो दिवार पर बनी तस्वीरों और पेंटिंग्स पर लाइट मार के देखती है जहां उसे छुपा हुआ मैसे समझ जा जाता है वो पुराने जनकारियों को भी देखती है अब कमांडर उसकी पास आता है ये पूछने के लिए कि अभी ते तुमें क्या जनकारे मिली है जिस पर आरिस बताती है कि अट्रोमिटोस तब भी खत्रे में नहीं था हमारे आने से पहले ट्रेविस अट्रोमिटोस को सबसे बड़े सयारे पर ले गया था जो काफी कतर नाक था क्योंकि ऐसा करना उसकी मजबूरी थी और वो केमिकल बॉक्स जिसे हम डूरनी आए हैं उसे लेकर भी अट्रोमिटोस की लोगों की बीच में बेहस हो गई थी इसलिए मुझे लगता है कि कमपनी के मेनेजर ने हमें केमिकल बॉक्स के बारे में जो भी बताया है वो सच है ही नहीं पर नहीं बलकि मेरे पीचे रखी पाने की फिल्टर मेशीन परतानी थी है जो भी है मैं इस नतीजे पर पहुंची हूँ कि जो भी केमिकल है बहुत खतरनाक है और पानी से इसका कोई तालूक है जो हम जैसी लोगों और इंसानों के लिए खत्रा है जिस पर कमांडर कहते है कि या तो इन सक पर कोई सबूत लेकर आओ या पर ट्रैविस का मुझ खुलवा कर उसे जानकारे लो वो पर दुबारा से ट्रैविस के पास जाती है और कहती है कि मुझे सब बता दो इस पर दुबारा से वो किताबों की बातें करने लगता है और ये भी कि उस केमिकल बॉक की वज़े से सब के सब मारे जाएंगे साथ ही वो जोर से हसने भी लगता है जिस वज़े से आरिस को इतना गुसा आ जाता है कि वो यहां से चिली ही जाती है इस तुरान आरिस और सीनियर दोनों के साथ ही अजीब होता है आरिस का हाथ कांप रहा था तो सीनियर बातें बोल अब डॉक्टर कमांडर को बताता है कि अगर केमिकल बॉक्स को स्पेस में छोड़ा होगा तो वो बड़े प्लैनिट की समीन पर जाके गिर गिया होगा मगर तोटा भी नहीं होगा क्यूंकि उस बॉक्स को खास तरह से बनाया हुआ था और जनकारी के बगएर उस बॉक्स को अगर पूछती है कि जल्दी बता दो केमिकल बॉक्स कहा है वरना सीनियर तुम्हें बहुत बुरी तरह से मारेगा और लहु डुहान कर देगा अब पहले तो वो कोई जवाब नहीं दीता देखता है कि सीनियर रोबोट की हाथ को नुकसान पहुंच आ रहा है और पिर जैस मिटी मिटी बातें करके उसकी गले से लग जाता है उसकी दोस्त भी बातर में आ जाती है इसलिए उसे रोकते भी नहीं यह देकर कमांडर को इतना गुसा आता है कि वो जाकर डॉक्टर को पीट नहीं लगता है मगर सीनियर उनकी लड़ाई छुडवा कर वो जनकारी बतात सीव उस जगा की बारे में पता लगवा लेती हैं जहां वो बॉक्स हैं मगर जिब भी उस जगा को चेक करती हैं तो इन्हीं वहां कुछ भी नहीं मिलता कमांडर बोलता है कि मैं और डॉक्टर नीची जाकर बॉक्स को ढूलते हैं और अपने साथ ले आते हैं जिस तुरान आरिस उस रोबोट को टी करने का समा लेकर ट्रैविस की पास आती हैं और पहले की तरह सवाल जवाब करती रहती हैं ट्रैविस बताता है कि मैंने ही लाशों और उस केमिकल बॉक्स को उस बड़े प्लैनेट पर बीज़े था मैंने ही एट्रोमेटोस और इस रोबुट की यादों को मिटाया था मगर आखिर में मैं कुछ को नहीं गदम कर पाया असल में यहाई काफी बड़ी गड़बडी हो गई थी जिस वज़ से एट्रोमेटोस में यह सब हुआ मैं क्योंगे उस गड़बड़ी को बूल नहीं पा रहा था इसलिए मैंने उसे यहाँ की हर एक दिवार पर बना दिया तकि जो लोग यहाँ पर आएं गड़बड़ी का उन्हें ख़ोद ही पता चल जाएं तकि जो भी गड़बड़ी मसला मसाइल यहाँ पर था वो जुबान से बताया नहीं जा सकता असलमें जब उस केमिकल बॉक्स को अंदर शिप में लाया जा रहा था तो किसी के कपड़ों की साथ लगगर वो केमिकल भी अंदर आ गया और पानी में मिक्स हो गया जिस वज़े से यहां का सारा पानी खतरनाक जहरीला जान लेवा हो गया और यही वज़ा है कि इतनी तीजी सी लोग मारे गए हाला कि मैंने इस बारे में जमीन पर मेसेज भी बीज़ा था यानि के केमिकल की वज़े से पानी खतरनाक हो गया है अब वो लोग जो जान गए थे कि ये कैमिकल कितना खतरनाक है इसी जमीन पर नहीं ले जाना उन्हें मनेजर के साथियों ने मार दिया और सिर्फ मैं जिन्दा इसलिए बच गया क्योंकि मैं किसी की तरफ नहीं था मगर फिर बचे हुई लोगों को भी कोई मारता जा रहा था अब जिस लेब में जीसी इंसानों को बनाया गया था यहीं उस कंपनी की वो इंसानों को खत्म करना चाहती है यही वज़ा थी कि मनेजर इस पोक्स को बार बार समीन पर क्यों नंगवा रहा है क्योंकि इसकी जरीए वो पूरे इंसानित का खत्मा करना चाहता है वो लोग इसी ने मानना चाहती है, ताकि इंसान के कौंसे GC इंसान को पहले जैसा ठीक किया जा सके, मतलब जो बदलाव GC में आते है वो ठीक हो सके, ये सारी बाते सुनकर जैसी आरिस वहां से जाती है, तो ट्रैविस अपने रोबोट को ठीक करनी में लग जाता है, अब डौक्टर की दोस्त की पास मेनेजर का मेसेज आता है जो कहता है कि ये मेरा आखरी मेसेज है। आगी वो कहता है कि मुझे पता चल रहा है कि तुम लोग अजीबो गुरीब सा मेसूस करे रहे हूं ये सुनकर आइरेस कहती है कि कुछ भी करने सी पहले हमें कमांडर और डोक्टर की वापिस आने के इंतिसार करना चाहिए जो नीचे गई है केमिकल बॉक्स को डूरने के लिए अब कुछ दिर की पाद जो वो वापिस आते हैं तो आपस में बेटरी बात चित करने लगते हैं कि अपने अपने जान बचाने के लिए क्या किया जाएं इड्रोमीटोस पर बाद में जितने में लोग मारे गे थे उनने और किसी ने नहीं बलके इस रोबोट नहीं मारा था एक इसी वक्त रोबोट चाग जाती है और सीनियर पर हमला करकी उसका गला पकर लीती है पिर जैसे सब लोग अपने गर्स लेकर वहां पहुँचते हैं तो सीनिर को भी होश बढ़ा देखते हैं जिबकि वो रोबोट तो ट्रेविस को अपने साथ लेकर भाग चुकी थी अब तब ही ने कोई आवास सुनाई देती है इसे डोक्टर चेक करने जाता है मगर जिब वो वापिस आता है तो ये देकर काफी हरान और दुकी हो जाता है कि उसकी प्यारे दोस्त को उस रोबोट ने मार दिया है अब इस बास से उसे इतना गुसा आ गया था कि आरिस की मना करने की बवाजूद भी वो अकेला ही रोबोट को डूरने के लिए चला जाता है वो फिर उसे समान वाले कमरे में मिल पी जाती है मगर जहां वो पहने मासूम सी थी चुक चाप सी थी अब वो इतनी तेस हो गई थी कि काफी कतर नाक लड़ने लगती है हलांकि डॉक्टर उसका मुकाबला करता है उसे मारता है मगर वो उस पर भारे पढ़की उसे काफी मारती है और आखरकार उसके जान ही ली लेती है अब आरिस को ट्रेविस पीचे से डून लीता है और गन से उसको भी होश कर दीता है अब तबीदर कमांडर आकर ट्रेविस पर भी हमला कर दीता है अब जब रोबोट यहां आ दी है तो वो समझती है कि आरिस भी होश पड़ी है इसी ने उसके पास है गुसरती है मगर असल में तो ये बस इसे पसाने का जिवाल था कमांडर ने जो दुरहसल ट्रेविस को पकड़ा हुआ था ताकि वो रोबोट को कंट्रोल कर सके जिसकी बाद कमांडर और आरिस स्पेशिप की बिजली वने हिसे पर हमला कर दी है ऐसा करने से रोबोट पर बिजली गिरती है और वो तोटका गिरनी लगती है अब बाद में कमांडर ट्रेविस को मारने का सूचता है क्योंकि उसने ये रोबोट में बदलाव किये थी जिस पर वो कहता है कि नहीं मैंने ऐसा कुछ नहीं किया अब तब ही इदर आरिस अपना फैसला बदल लीती है वो ट्रेविस की बज़ाए कमांडर को ही मार डालती है आरिस पिक बताती है कि 98 फिसद जेसी लोगों में एक गड़बड़ी आई है बज़े हुए 2 फिसद लोगों में मैं भी हूँ जिब ही तो मेरी अंदर कोई बदलाव नहीं आया जिस पर वो बताता है कि असल में वो रोबर्ट चाहती थी कि वो और मैं एक जैसी होकर एक दुसरे के करीब आ सके इसलिए उसने को नहीं अपने अंदर बदलाव किये थी मगर मैं यह नहीं जानता था कि वो इतने कतर नाक हो जाएगी और उसकी प्रोग्रामिंग भी बदल जाएगी इन सब सवालों का जवाब पाने के लिए हमें जमीन पर जाना होगा अब आरिस ट्रेविस को एक छोटे स्पेशिप की जरीए जमीन पर वेशती है यहाँ पर जो भी हुआ वो सब बताने के लिए भी कहती है क्योंकि खुद वो यहीं रुक कर अपने जया लीना चाहती है खुद को खत्म करना चाहती है वो खहती है कि मैं इसी लाइक हूँ क्योंकि एक बर बच्पन में गुस्से की वज़सी मैंने किसी को मार दिया था अब जैसे ट्रेविस यहाँ सी दूर जाता है वो इस स्पेशिप को बड़े प्लैनेट पर गिरा कर तबाह कर लीती है ताकि वो सारे मुसीब्तों से चुटकारा पास सके और बागी लोग भी कैमिकल्टी खत्री से अज़ाद हो जाए और इसी के साथ यह काहानी इधर ही खर्थ मोज़ाती है